नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव तिवारी, खान ग्लोबल स्टडीज के Kgs Ias में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग इस प्लेटफॉर्म पर यह डिस्कस करने जा रहे हैं कि CSAT क्या है। दरअसल CSAT भी यूपीएससी के प्रारंभिक परीक्षा का एक मुख्य हिस्सा है। मुख्य हिस्सा इसलिए है कि 2019 से लेकर के 2023 तक CSAT एक अबूझ पहेली बना हुआ है, और ऐसी अबूझ पहेली कि जिसे पार करना बिना सोच और समझ का इस्तेमाल किए सबसे कठिन हो गया है। वैसे मैं बताऊं, CSAT के बारे में एक बड़ा फेमस चुटकुला है जो अक्सर मैं अपनी क्लास में सुनाया करता हूं। क्योंकि आज CSAT को यहाँ इंट्रोड्यूस कर रहा हूं तो मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि CSAT वास्तव में है क्या और इसका भय कैसे है हमारे विद्यार्थियों के बीच में और ये भय निकलेगा कैसे। तो हम दोनों बातें बताएंगे। पहला ये कि भय कैसा है और कितना भय है, और दूसरा ये कि इस भय से हम बाहर कैसे निकलेंगे, यानी खान ग्लोबल स्टडीज के Kgs Ias प्लेटफॉर्म पर आपकी समस्याओं का समाधान कैसे होगा, इस पे हम चर्चा करेंगे। तो पहले तो मैं आपको चुटकुला सुनाता हूं जो इसके बारे में फेमस है, आप समझ जाएंगे। एक बार क्या हुआ, दो दोस्त नौकरी की तलाश में थे, तो दोनों इंटरव्यू देने के लिए गए। अब एक पोस्ट थी, दो लोग कैंडिडेट थे, उनमें से एक दोस्त जब अंदर गया बोर्ड के सामने इंटरव्यू देने के लिए, तो जो बोर्ड के मेंबर थे उन्होंने उससे कहा कि मैं आपसे एक प्रश्न पूछूंगा, आपको उसका उत्तर देना है, फिर मैं आपको सेलेक्ट कर लूंगा। तो उन्होंने कहा ठीक है सर पूछिए। तो उन्होंने कहा कि मान लो कि आप किसी ट्रेन के किसी ट्रेन की किसी कोच में यात्रा कर रहे हैं और सारे खिड़की दरवाजे बंद हैं, आपने कोट पैंट टाई पूरा ऊपर से नीचे तक पहन रखा है, अब आपको गर्मी लग रही है, तो आप क्या करेंगे? तो उस व्यक्ति ने कहा कि सर गर्मी लग रही तो मैं सीधा ट्रेन की खिड़की खोल दूंगा। कहा वेरी गुड। अब सवाल शुरू होता है। तो बोर्ड मेंबर ने कहा कि यदि खिड़की की लंबाई 1.5 मीटर, चौड़ाई 1 मीटर हो, ट्रेन के कोच का जो आयतन है वो टोटल 1000 घन मीटर हो, ट्रेन पूरब से पश्चिम जा रही हो, हवा पश्चिम से पूरब चल रही हो, ट्रेन की स्पीड 80 किलोमीटर प्रति घंटा हो, हवा की जो गति है, स्पीड है, वो 125 किलोमीटर प्रति घंटा हो, तो कितनी देर में ठंडा होगा? चुटकुला है। वो लड़का चुप हो गया, बाहर आ गया।
बाहर आने के बाद अपने दोस्त को बताया कि मेरे साथ यही प्रश्न पूछा गया। उसके दोस्त ने सोचा कि इस बार मैं जाता हूं, समझता हूं। जब वो अंदर गया तो बोर्ड मेंबर ने सेम प्रश्न उससे पूछा कि आप ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं, ऐसा ऐसा हो जाए, आपको गर्मी लगने लगेगी तो आप क्या करेंगे? तो उसने कहा सबसे पहले मैं अपनी कोट उतार दूंगा। फिर बोर्ड मेंबर ने कहा फिर भी गर्मी लग रही तो क्या करोगे? तो कहा मैं टाई उतार दूंगा। बोर्ड मेंबर ने कहा फिर भी गर्मी लग रही है तो क्या करोगे? तो कहा शर्ट उतार दूंगा। फिर बोर्ड मेंबर ने कहा फिर भी गर्मी लग रही है तो क्या करोगे? तो उसने कहा सर कुछ भी करूंगा पर खिड़की नहीं खोलूंगा। वो दरअसल खिड़की इसलिए नहीं खोलना चाहता कि खिड़की खोल देगा तो उसको उस प्रश्न का उत्तर देना पड़ेगा जो तर्क से और गणना से यानी कैलकुलेशन से संबंधित प्रश्न है, तो खिड़की नहीं खोला। तो मेरे कहने का मतलब सीसेट यही है, यूपीएससी हमसे प्रश्न पूछता है और प्रश्न में हम तार्किक क्षमता का प्रयोग नहीं करते, अपनी सामान्य समझ का प्रयोग नहीं करते। सामान्यतः हम प्रश्नों को यह मान के चलते हैं कि ये एसएससी और बैंक लेवल के हैं, जबकि वहां भी रीजनिंग और मैथ शब्द का इस्तेमाल होता है, यहां भी होता है, लेकिन दोनों के प्रश्नों के स्तर में अंतर है। तो दरअसल फिर विद्यार्थी क्या करता है, खिड़की खोलने को तैयार नहीं होता, और जो खिड़की नहीं खोलेगा वो इंटरव्यू में सेलेक्ट नहीं होगा। तो दरअसल हम लोग इस प्लेटफॉर्म पर यही सीखेंगे कि जब ऐसा प्रश्न आए तो आप ये ना कहो कि मैं कुछ भी करूंगा पर खिड़की नहीं खोलूंगा। आज के बाद आप खिड़की खोलेंगे। अब इसके पाठ्यक्रम के कुछ बिंदुओं पर मैं चर्चा करता हूं आपसे। ये इसके पाठ्यक्रम का हिस्सा है, आप ध्यान से देखिए। कॉम्प्रहेंशन यानी बोधगम्यता, interpersonal and including communication skill, संचार कौशल सहित अंतर्वैयक्तिक कौशल। कॉम्प्रहेंशन आज भी परीक्षा में पूछा जाता है, जिसे सामान्यतः गद्य कहते हैं। लेकिन आपको यह बता दे, वह गद्य नहीं जो आप हाई स्कूल और इंटर में या छह सात आठ में हिंदी में आता था ना पठित गद्यांश, ये वो गद्यांश नहीं है। यहां क्या होगा कि एक अनसीन पैसेज होगा। यूपीएससी ने शुरुआत में 2011, 12, 13 में क्या करते थे कि अपठित गद्यांश देते थे, वहां से सीधे प्रश्न पूछ लेते थे। फिर यूपीएससी ने क्या किया, इसको लॉजिकल रीजनिंग में कन्वर्ट कर दिया। दरअसल जो ये हिस्सा है कॉम्प्रहेंशन यानी बोधगम्यता, ये पार्ट ऑफ लॉजिकल रीजनिंग हो चुका है। कारण क्या है, इसमें पूछता है कि उपयुक्त गद्यांश से कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त अवधारणा निर्धारित की जा सकती है। पूछेगा उपयुक्त गद्यांश से कौन सा सर्वाधिक उपयुक्त निष्कर्ष प्राप्त किया जा सकता है। तो सर्वाधिक उपयुक्त का मतलब हुआ कि निष्कर्ष सभी ठीक हैं, पर उनमें सर्वाधिक उपयुक्त कौन होगा, इसके लिए आपको तर्क का इस्तेमाल करना पड़ेगा यानी आर्गुमेंट का। तो यानी एजम्पशन, आर्गुमेंट। फिर कभी कहीं कहीं पूछेगा कि उपरोक्त गद्यांश का सबसे उपयुक्त इन्फरेंस यानी अनुमान क्या है।
तो ये सभी लॉजिकल रीजनिंग के हिस्से हैं, लेकिन कॉम्प्रहेंशन को अब दो हिस्सों में करता है। एक छोटा कॉम्प्रहेंशन होता है जहां एक एक प्रश्न पूछे जाते हैं, एक बड़ा कॉम्प्रहेंशन जहां दो तीन पूछे जाते हैं। खैर, इस पे डेप्थ में चर्चा क्लास में होगी। दूसरा हिस्सा है interpersonal skill including communication skill, संचार कौशल सहित अंतर्वैयक्तिक कौशल। दरअसल इसका मतलब हुआ ये यूपीएससी ने इंट्रोड्यूस किया था सिलेबस के साथ। अब यहां से प्रश्न यूपीएससी नहीं पूछता, लेकिन इसका मतलब यह हुआ कि जो भी व्यक्ति यूपीएससी की प्रिपरेशन करता है या जो ias बनना चाहता है उसकी कम्युनिकेशन स्किल शार्प होनी चाहिए। तो यूपीएससी यह मैसेज देना चाहता है कि जिस दिन आप प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी शुरू करें तो आप ये ध्यान रखें कि आपको इस युद्ध में उतरना ही उतरना पड़ेगा कम्युनिकेशन स्किल में। ठीक है, आगे देखते हैं। तार्किक कौशल एवं विश्लेषणात्मक क्षमता, logical reasoning and analytical ability. Logic क्या होता है? तर्क जो होता है हमारी मानसिक क्षमता को बढ़ाता है, और विश्लेषणात्मक क्षमता हमें किसी बात का विश्लेषण करने की क्षमता प्रदान करती है। अब यह टॉपिक है, लेकिन इससे संबंधित तमाम कुछ सब मतलब उपखंड होते हैं जिसे सब सेक्शन कहते हैं, वहां से संबंधित प्रश्न कराए जाते हैं। इसको भी हम लोग सीखेंगे कि कैसे इसको बहुत बेहतरीन तरीके से किया जा सकता है। अगला पॉइंट है decision making and problem solving. दरअसल इस हिस्से को भी यूपीएससी ने सिलेबस में जरूर दिया था और 2011, 12, 13 में 8 प्रश्न पूछता भी था यहां से। बाद में जब एथिक्स इंटीग्रिटी एप्टीट्यूड मेंस में यानी मुख्य परीक्षा में इंट्रोड्यूस किया गया तो वहां आपने नोटिस किया होगा केस स्टडीज का पार्ट आता है, तो ये दरअसल केस स्टडी में चला गया। और यहां आप इसका उपयोग कहां होता है? केस स्टडी में यानी एथिक्स वाले पार्ट में होता है। तो सबसे बड़ी बात यह कि संचार कौशल का मतलब हुआ हमें इंटरव्यू की तैयारी करना यानी साक्षात्कार का, और इसका मतलब हुआ एथिक्स यानी फोर्थ पेपर ऑफ जीएस, नैतिकता वाला जो खंड होगा वहां पे यहां पर वहां पर ये जो है केस स्टडी के रूप में पूछा जाता है। सामान्य मानसिक योग्यता, जनरल मेंटल एबिलिटी, इसके भी कुछ खंड छोटे-छोटे होते हैं, वो आगे की क्लासेस में कक्षाओं में हम लोग डिस्कस करते रहेंगे। फिर है आधारभूत संख्यन, बेसिक न्यूमेरेसी। आपने नोटिस किया होगा यहां पर कहीं भी गणित शब्द का इस्तेमाल नहीं, मैथमेटिक्स का या अर्थमेटिक्स शब्द का इस्तेमाल नहीं है, उसने इस्तेमाल किया है basic numeracy, numbers and their relation, order of magnitude, मतलब संख्या और उनके संबंध विस्तार क्रम आदि, दसवीं कक्षा स्तर का। आंकड़ों का निर्वचन, चार्ट, ग्राफ, तालिका यानी DI, data interpretation, DI and DS दो होगा, डीआई मतलब डेटा इंटरप्रिटेशन, डीएस मतलब डेटा सफिशिएंसी। यूपीएससी ने ये भी इधर दो वर्षों से एक ट्रेंड बनाया हुआ है, किसी भी टॉपिक में डेटा सफिशिएंसी से संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। और भी इस पे हम लोग विस्तार से चर्चा करेंगे, ये हमने आपको बता दिया। अब मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं कि सीसैट के जो प्रश्न होते हैं वो एसएससी, बैंक और रेलवे के प्रश्नों से कैसे वो अंतर पैदा करते हैं, कैसे उनसे बेहतर हो जाते हैं या कैसे वो टेक्निकली कठिन हो जाते हैं, इस पे मैं डिस्कस करूंगा। और दूसरा बात मैं आपको ये बताऊंगा कि सीसैट को पास करना कितना आसान काम है और कैसे हम कर सकते हैं, ये भी हम सीखेंगे। दरअसल सीसैट का प्रश्न जब भी आए तो हमें दो बातों का ध्यान देना है। पहला ये कि हम क्या सोचें, दूसरा कैसे सोचें, और तीसरा कब सोचें। क्या सोचें, कैसे सोचें और कब सोचें, यही है यूपीएससी का प्रश्न। हम चलते हैं कुछ प्रश्नों का उदाहरण लेते हैं। अब आप देखिए इस प्रश्न को, ये यूपीएससी का प्रश्न नहीं है, ये दरअसल सामान्यतः क्लासेस में पढ़ाया जाता है। एक टॉपिक आपने सुना होगा परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, यानी क्रमचय और संचय, उससे संबंधित टॉपिक है और एक काफी फेमस है, काफी संस्थान में, तमाम जगह और तमाम क्लासेस में भी आपने पढ़ा होगा कि ऐसे प्रश्नों को कैसे हैंडल किया जाता है। आइए देखते हैं। किसी पार्टी में बारह व्यक्ति हैं, प्रत्येक व्यक्ति एक दूसरे से हाथ मिलाता है, तो बताओ कुल कितनी बार हाथ मिलाए गए। दरअसल मैंने कहा ना कि टॉपिक होता है परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, उससे इसको हल कराते हैं, यानी ये सूत्र पर आधारित है। अब आप देखना, पहले मैं सूत्र से करवाता हूं। ये हमने लिखा सी, पूरे टॉपिक पे डिस्कस नहीं कर रहे हैं, मैं मात्र आपके इस प्रश्न से मैं आपको एक उदाहरण देना चाहूंगा अभी जस्ट इसके बाद। कॉम्बिनेशन बना दिया, यहां लिखते हैं मैक्सिमम नंबर, यानी अधिकतम संख्या। तो अधिकतम संख्या क्या है? बारह, कुल व्यक्ति हैं बारह। एक बार हाथ मिलाने के लिए कम से कम कितने व्यक्ति चाहिए? दो व्यक्ति चाहिए, क्योंकि अकेला व्यक्ति तो हाथ नहीं मिलाएगा, दो व्यक्ति चाहिए। तो एटलीस्ट यहां लिखते हैं रिक्वायर्ड नंबर, यानी किसी काम करने के लिए कितने व्यक्ति की आवश्यकता है। अब आइए इसको हल करते हैं। इसके लिए बहुत डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं, सामान्यतः सिखाया जाता है कि ट्वेल्व सी टू है तो इसको क्या करते हैं, twelve into eleven oblique two, कितना आ गया, सिक्सटी सिक्स टाइम। ठीक है, यानी बारह व्यक्ति अगर एक दूसरे से हाथ मिलाएंगे तो कुल कितनी बार हाथ मिलाया जाएगा, twelve into eleven oblique two, काट दिया, आ गया हमारा सिक्सटी सिक्स। आपने क्या नोटिस किया, अगर इसकी जगह होता बीस व्यक्ति तो यहां क्या लिखते हैं हम, ट्वेंटी सी टू। अगर होता तीस व्यक्ति तो हम क्या लिखते, थर्टी सी टू। अगर यहां होता दस व्यक्ति तो हम क्या लिखते, टेन सी टू। ठीक है, और इस तरह इसको हम हल कर लेते। ये है फार्मूला बेस्ड। अब चलते हैं इसके बाद हम यूपीएससी के प्रश्न में, जो यूपीएससी ने पूछा था। यूपीएससी ने ये प्रश्न पूछा था, दरअसल उस प्रश्न को मैंने कराया इसलिए कि हम लोग इस प्रश्न को कर सके। अब इसको आप ध्यान से पढ़िए। लिखा है, किसी समाज में यह रिवाज है, परंपरा है कि एक ही लिंग के मित्र मिलते समय एक दूसरे को गले लगाते हैं। इसका मतलब हुआ फीमेल फीमेल यानी स्त्री स्त्री को गले लगाएगी, पुरुष पुरुष को गले लगाएगा। फिर क्या कहता है, और विपरीत लिंग के मित्र मिलते समय एक दूसरे से हाथ मिलाते हैं, यानी जब अपोजिट जेंडर मिलेंगे तो एक दूसरे से हाथ मिलाएंगे। ये यूपीएससी का प्रश्न है, ठीक है। एक पार्टी में मित्रों के समूह के मिलने पर 24 बार हाथ मिलाए गए। हाथ कितनी बार मिलाया गया? 24 बार। अब ध्यान देना, इसमें नंबर ऑफ पर्सन कितने ये इंक्लूड नहीं है, बट उसने कहा 24 बार हाथ मिलाए गए। तो निम्नलिखित में से कौन सी एक संख्या गले लगने की संभावित संख्या इंगित करती है? गले लगने की न्यूनतम संभावित संख्या, गले लगने की न्यूनतम संभावित संख्या इंगित करती है, ठीक है। यहां न्यूनतम होगा क्योंकि दो कंडीशन बनेगी ना, एक अधिकतम बनेगी एक न्यूनतम। तो न्यूनतम संभावित संख्या इंगित करती है। जैसे लिखा है, in a society it is a customary for the friend of the same sex hug and for friends of opposite sex to shake hand when they meet. A group of friends met in a party and there were 24 handshakes, which are among the following numbers indicate the possible number of hug. मतलब मिनिमम पॉसिबल नंबर ऑफ, न्यूनतम संख्या क्या होगी। अब आइए देखते हैं, टोटल हाथ मिलाने की संख्या क्या है? 24। अभी अभी हम लोग एक फार्मूला पढ़ के आए हैं कि जब भी हाथ मिलाने कहे तो सी लगाएंगे। ये यूपीएससी में प्रश्न आया और कॉम्बिनेशन का फार्मूला फेल हो गया। चलिए देखते हैं, अगर 24 बार हाथ मिलाते हैं तो हम कल्पना करते हैं कि अगर 7 व्यक्ति हाथ मिलाएंगे तो कुल कितनी बार मिलाएंगे। तो seven, seven C two, seven into six oblique two, कितना आया? 21 बार। इसमें कितना दिया है? 24 बार, 24 दिया हुआ है ना। तो अगर 7 व्यक्ति हाथ मिलाएंगे तो कुल कितनी बार मिलाएंगे? 21 बार। अब हमें है कि एक बार और ट्राई कर लें तो 24 तक पहुंच जाएंगे। और अगर आप 8 व्यक्ति को हाथ मिलवाएंगे तो कितना हो गया? 28 बार। ध्यान से देखिएगा, 7 व्यक्ति हाथ मिलाते हैं किस फार्मूले से? परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन के फार्मूले से, मैथमेटिक्स से, गणित से। इससे पहले हम गणित से पढ़ चुके हैं। तो यदि 7 व्यक्ति हाथ मिलाएंगे उस फार्मूले से जो फार्मूला हमें पता था, तो कितनी बार होगा? 21 बार। और अगर 8 व्यक्ति हाथ मिलाएंगे तो कितना आएगा? 28 बार। जबकि आना कितना चाहिए? 24 बार।
अब ये फार्मूले से हल नहीं होगा, क्योंकि साढ़े सात व्यक्ति तो हम बोल नहीं सकते भाई, जाहिर सी बात है उस फार्मूले से सात व्यक्ति हाथ मिलाएंगे तो हमेशा इक्कीस बार आंसर आएगा, आठ व्यक्ति हाथ मिलाएंगे तो अट्ठाईस बार आएगा। तो मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि वो फार्मूला हम पढ़ते हैं इन मैथमेटिक्स, ये अब इसे हम सॉल्व करने जा रहे हैं बेसिक न्यूमरेसी के तहत। बेसिक न्यूमरेसी का मतलब नंबर्स तो होंगे, संख्याएं भी होंगी, उनके रिलेशन भी होंगे, लेकिन उनसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है आपकी समझ का इस्तेमाल होना। अब देखिए इसको कैसे करेंगे। कह रहा है टोटल हाथ मिलाने की संख्या चौबीस है, ठीक है। अब कोई चौबीस बार हाथ कैसे मिलाएंगे? कल्पना करिए कि अगर एक पुरुष हो और चौबीस महिलाएं हो तो पुरुष एक एक करके हाथ मिलाएगा तो कुल कितनी बार हाथ मिलाया जाएगा? चौबीस बार। पहली कंडीशन यह हो सकती है कि एक पुरुष हो और चौबीस महिलाएं हो। इसका उल्टा भी हो सकता है कि चौबीस पुरुष हो एक महिला हो, तो कुल हाथ, अगर ये एक पुरुष है, ये चौबीस महिलाएं हैं, तो ये पुरुष एक एक महिला से हाथ मिलाएगा, कुल कितनी बार मिलाएगा? चौबीस बार। देखो आ रहा है। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है कि दो पुरुष हो और बारह महिलाएं हो, तो प्रत्येक पुरुष बारह बार हाथ मिलाएगा तो दो पुरुष हैं, बारह दूना चौबीस हो गया। तीसरी कंडीशन हो सकती है कि तीन पुरुष हो आठ महिलाएं हो, तो प्रत्येक पुरुष आपस में तो गले लगेंगे लेकिन अपोजिट जेंडर से हाथ मिलाएंगे, विपरीत लिंग से, तो प्रत्येक पुरुष कितनी बार हाथ मिलाएगा? आठ आठ बार। अगली कंडीशन होगी चार पुरुष हो और छह महिलाएं हो, तो हर पुरुष एक एक महिला साथ मिलाएगा, तो हर पुरुष छह छह बार हाथ मिलाएगा, चार पुरुष है तब भी चौबीस हुआ। यानी चौबीस बार हाथ मिलने की ये चार कंडीशन बनेगी। और देखो कहीं फार्मूला नहीं लगा। दरअसल हमें सीसैट पढ़ने के लिए इस समझ की जरूरत है, फार्मूला नहीं लगाना, समझ का इस्तेमाल करना है। अब आंसर कैसे आएगा? पूछ रहा है तो गले लगने की न्यूनतम संभावित संख्या क्या होगी? पहली कंडीशन में न्यूनतम आएगा नहीं, क्यों नहीं आएगा वो भी वजह है, अभी देखते हैं। ये एक पुरुष है, ये किसी के गले नहीं लगेगा क्योंकि इसे गले लगाने के लिए एक पुरुष चाहिए, पुरुष वहां है नहीं क्योंकि सेम जेंडर में गले लगेंगे। ये जो चौबीस महिलाएं हैं ये गले लग सकती हैं आपस में। तो अब यहां वो कॉम्बिनेशन का फार्मूला लग जाएगा। आप फार्मूला लगाना चाहो फार्मूला लगाओ, फार्मूला ना लगाना चाहो तो समझ का इस्तेमाल करो। चौबीस महिलाएं हैं, प्रत्येक महिला एक दूसरे के गले मिलेगी, तो पहली महिला कितने लोगों से मिलेगी? तेईस लोगों से मिलेगी। और जो दूसरी महिला होगी वो पहली वाली से नहीं मिलेगी, फिर वो बाईस लोगों से मिलेगी। अब यहां आप कॉम्बिनेशन का फार्मूला लगा सकते हो ट्वेंटी फोर सी टू।
क्योंकि अधिकतम महिलाएं कितनी हैं? चौबीस मैक्सिमम नंबर। और एक बार गले लगने के यानी हग करने के लिए मिनिमम कितने लोग चाहिए? दो। तो हुआ twenty four into twenty three oblique two, बारह, बारह तीन छत्तीस, बारह दोना चौबीस, तीन सत्ताईस, टू हंड्रेड सेवेंटी सिक्स। अब ये आ गया दो सौ छिहत्तर। इसमें हमें निकालना क्या है? न्यूनतम संख्या। ये प्रिंटिंग मिस्टेक की वजह से न्यूनतम यहां नहीं लिखा, यूपीएससी का जो प्रश्न आया था उसमें न्यूनतम ही लिखा था। अब आप देखिए इसको ट्राई करिए, एक तो अधिकतम वाला ट्राई कर लिया, इसको ट्राई करिए। चार पुरुष हैं, चार पुरुष हैं, अगर एक दूसरे को गले लगाएंगे तो चार गुणित तीन बटे दो कितना आया? छह बार। और ये छह महिलाएं जब एक दूसरे को गले लगाएंगी कितना हो गया? पंद्रह बार। तो छह और पंद्रह, ये टोटल कितना हो गया? इक्कीस। चूंकि हमें न्यूनतम संख्या निकालनी है तो हमारा उत्तर क्या हो जाएगा? Option C. ये मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि कई बार ऐसा होगा कि फार्मूला हमें पता होगा पर वो समय के साथ फेल कर जाएगा। फार्मूला लगा लेकिन पहले समझ का इस्तेमाल करना पड़ेगा, फिर फार्मूला लग जाएगा। और इसके बाद भी अगर ये फार्मूला न भी पता होता तो भी आप इसका आंसर कर सकते थे। चलिए एक प्रश्न और देखते हैं। अगला प्रश्न ये, ये भी प्रश्न अपने आप में पर्याप्त है। यदि सात सौ से एक हजार तक सभी संख्याएं लिख दी जाए, सभी, तो ऐसी कितनी संख्याएं आती हैं जिसमें सैकड़े का अंक दहाई के अंक से तथा दहाई का अंक इकाई के अंक से बड़ा होगा? ध्यान, अब ऐसा प्रश्न यूपीएससी हर साल पूछ रहा है, यह भी यूपीएससी प्रीवियस ईयर का ही प्रश्न है। मेरे कहने का मतलब यह है कि जब भी कभी ऐसा प्रश्न आए तो हमें घबराना नहीं है कि सात सौ से एक हजार तक कैसे हम संख्याएं लिखें, कैसे हम ये डिफाइन करें कि सैकड़े की संख्या दहाई की संख्या से बड़ी हो, दहाई इकाई से बड़ी हो। घबराना नहीं है, सोचना है। क्या सोचेंगे? सात सौ से एक हजार लिखा है तो आप ऐसे लिख लो सात सौ, ठीक है। यानी जो सैकड़ा का अंक है ये वाला, ये किसी भी स्थिति में सात से कम तो नहीं हो सकता, क्योंकि सात सौ से एक हजार का मतलब हुआ सात सौ, आठ सौ, नौ सौ, उसके बाद तो एक हजार आ ही जाएगा लास्ट में।
किसी भी स्थिति में सैकड़े की संख्या यानी ये जो है, ये किसी भी स्थिति में सात से कम नहीं हो सकती। ठीक है, आइए सोचते हैं। तो पहला काम, आप बिना घबराए, यही है बेसिक न्यूमरेसी, आधारभूत संख्या कैसे सीखेंगे हम बताएंगे कि एक समय के बाद आप इसमें फार्मूला कैसे अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन फार्मूला तब आप अप्लाई कर पाएंगे जब आप इसकी समझ रखेंगे। 700 से 1000 बीच बोला है तो सबसे पहले आप यहां लिखें सात, सैकड़े का स्थान पर रख दिया। अब जो दहाई का स्थान है, दहाई मतलब ये वाला, ये स्थान, इस स्थान पे क्या क्या आ सकता है? सात से कम ही वाली संख्या आएगी, तो सात से ठीक कम कौन सी संख्या होती है? छह। आप छह लिख दो। पहली कंडीशन ये हो सकती है कि सात तो सैकड़े पर रहेगा ही रहेगा, दहाई पे हम रख सकते हैं छह, रख और भी सकते हैं और भी रखेंगे भी, लेकिन पहले हमने ठीक उसके नीचे वाला नंबर रखा। ऐसा हमने इसलिए किया जिससे हमें पता चल रहे, पता रहे कि हम कोई नंबर छूटने ना पाए। तो दहाई पे हमने रख दिया छह। अब प्रश्न की शर्त यह है कि सैकड़े का अंक दहाई के अंक से बड़ा हो और दहाई का अंक इकाई के अंक से बड़ा हो। तो अगर सैकड़े पे सात है, दहाई पे छह है, तो इकाई पे क्या क्या हो सकता है, चलिए इसकी कल्पना करते हैं। इकाई पर जीरो हो सकता है, जीरो से छह बड़ा, छह से सात बड़ा। इकाई अंक पे एक भी हो सकता है, यानी 760 और 761 भी हो सकता है। 761 में क्या होगा, सात छह से बड़ा है, छह एक से बड़ा है। दो हो सकता है क्योंकि छह दो से भी बड़ा है, सात सौ तिरसठ, तीन भी हो सकता है। सात सौ चौसठ तब भी सात छह से बड़ा होगा, छह चार से बड़ा होगा। एक और हो सकता है सात सौ पैंसठ। ध्यान से देखिए, सैकड़े का अंक दहाई के अंक से हर स्थिति में बड़ा होगा और दहाई का अंक अगर इकाई पे जीरो रखेंगे तो भी बड़ा, एक रखेंगे तो बड़ा, दो रखेंगे तब भी छह बड़ा, तीन रखेंगे तब भी, चार रखेंगे तब भी, पांच रखेंगे तब भी। अब छह के बगल छह नहीं रखेंगे क्योंकि फिर बराबर हो जाएंगे, फिर कंडीशन फॉलो नहीं होगी। इस छह के बगल सात भी नहीं रखेंगे क्योंकि सात फिर बड़ा हो जाएगा। शर्त यह है कि दहाई का अंक इकाई अंक से बड़ा हो और सैकड़े का दहाई के अंक से बड़ा हो। अब आप देखिए इस कंडीशन में कितनी संख्याएं बन सकती हैं, सात सौ साठ, सात सौ इकसठ, सात सौ बासठ, सात सौ तिरसठ, सात सौ चौसठ और सात सौ पैंसठ। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, टोटल कितनी बन सकती हैं? छह संख्याएं बन सकती हैं। तब जब सैकड़े पे सात और दहाई पे छह हो। आपको लग रहा है इसमें टाइम ज्यादा लगेगा, टाइम ज्यादा नहीं लगेगा, ये आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूं। जब आप थोड़ा सा समझ जाएंगे इसमें बिल्कुल टाइम नहीं लगता। दूसरी कंडीशन क्या हो सकती है, यहां सात हो, यहां पर पांच हो, क्योंकि छह तो आप रख चुके हैं, पांच हो, तो इकाई पे क्या क्या हो सकता है? जीरो, एक, दो, तीन और चार। कितनी संख्याएं हो सकती हैं? सात सौ पचास, सात सौ इक्यावन, सात सौ बावन, सात सौ तिरपन और सात सौ चौवन। तो कुल कितना बनी? पांच। अगली कंडीशन क्या हो सकती है? सात और यहां हो चार, तो यहां इकाई पे क्या हो सकता है? जीरो, वन, टू, थ्री, फोर नहीं हो सकता क्योंकि इक्वल हो जाएंगे। तो कुल कितनी संख्याएं बनेंगी? चार। यहां सात हो सकता है, यहां तीन भी हो सकता है, तो यहां क्या होगा? जीरो, एक, दो, यानी सात सौ तीस, सात सौ इकतीस, सात सौ बत्तीस। तो कितनी संख्याएं बनेंगी? तीन। यहां सात हो, यहां दो हो, तो यहां क्या हो सकता है? जीरो और एक, यानी सात सौ बीस और सात सौ इक्कीस। कितनी संख्याएं बनेंगी? दो, और एक होगा सात एक। जब यहां सैकड़े पे सात और दहाई पे एक होगा तो इकाई पे केवल जीरो हो सकता है, तो कितनी संख्या बनेगी? एक। टोटल कितने आया? Six plus five plus four plus three plus two plus one. छह पांच ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, पंद्रह तीन अट्ठारह, दो बीस एक, कितना आ गया? इक्कीस। समझाने के लिए है। अब सवाल है कि यहां से हमें एक सीख मिली और उस सीख शुरू में मिल गई थी, जिन्हें नहीं पता उन्हें नहीं मिल पाएगी, पता रहेगा तो मिलेगी। क्या सीख थी? जब सैकड़े पे सात होगा तो दहाई पे छह आ सकता है, छह से ज्यादा नहीं आ सकता, यहां सात नहीं आ सकता, छह आएगा। तो एक छह संख्या यहां बनेगी, फिर पांच बनेगी, फिर चार बनेगी, फिर तीन बनेगी, फिर दो बनेगी, फिर एक बनेगी। ये घटते क्रम में होगा। अब इसी को मैं आगे एक्सीड कर दूं अगर, तो ये देखिए, अब संख्या यदि आठ हो तो यहां क्या हो सकता है? सात, आठ से कम ही होगा। और यहां क्या हो सकता है? Zero, one, two, three, four, five, six, seven नहीं हो सकता क्योंकि फिर आठ सौ सतहत्तर में तो दोनों संख्याएं बराबर हो जाएंगी। तो क्या क्या हो सकता है? आठ सौ सत्तर, आठ सौ इकहत्तर, बहत्तर, आठ सौ तिहत्तर, आठ सौ चौहत्तर, आठ सौ पचहत्तर, आठ सौ छिहत्तर। एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, कितने बने? सात। अब इसी तरह घटते क्रम में बनेंगे तो सात, छह, पांच, चार, तीन, दो, एक। ठीक है, दो एक तीन, तीन छह, छह चार दस, पांच पंद्रह, छह इक्कीस, सात, कितना हो गया?
अट्ठाईस। इसी तरह जब आप नौ वाला सैकड़ा लेके चलेंगे, zero one two three four five six seven, ये टोटल बनेंगे आठ। अब घटते क्रम में आठ सात छ पांच चार तीन दो और एक, कितना आ गया? छत्तीस। तो अट्ठाईस छत्तीस और पहले कितना आया था? इक्कीस, छत्तीस अट्ठाईस इक्कीस, आठ छह चौदह, एक पंद्रह, तीन दो पांच, पांच दो सात एक आठ, ये तो आंसर आपका क्या आ जाएगा? पचासी। ठीक है, इत, इसमें इतना समय नहीं लगेगा। अब आप कहेंगे इसको और आसानी से कैसे किया जा सकता था, तो और आसानी से मैं बताता हूं। जैसे उसने कहा कि 700 से 1000 के बीच कितनी संख्याएं होंगी जिसमें सैकड़े का अंक दहाई के अंक से बड़ा हो और दहाई का इकाई से, तो हम ऐसे लिखेंगे सात, इससे छोटे क्या हो सकते हैं? छह पांच चार तीन दो एक, छह के बाद पांच चार तीन दो एक, तो इसी घटते क्रम में इधर इकाई अंक बनेंगे तो छह पांच ग्यारह, ग्यारह चार पंद्रह, तीन अठारह, दो बीस एक इक्कीस, ऐसे आठ सात छह पांच चार तीन दो एक, ये हो गया अट्ठाईस। नौ आठ आठ सात छह पांच चार तीन दो एक छत्तीस, तो छह आठ छह चौदह, चौदह एक पंद्रह, तीन दो पांच दो सात एक आठ, एट्टी फाइव। जल्दी से भी आ जाएगा, लेकिन जल्दी से उनका आएगा जिनको पूरा सिस्टम पता होगा, जिसको सिस्टम नहीं पता होगा उनका जल्दी से कभी भी नहीं आएगा। एक प्रश्न और देखते हैं। अगला प्रश्न ये, ध्यान से देखिए, पढ़ते हैं। ये भी यूपीएससी प्रीवियस ईयर का प्रश्न है। मैं यूपीएससी के प्रश्नों को इसलिए आज आपके सामने इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, प्रस्तुत कर रहा हूं कि मैं चाहता हूं आप ये देखें कि यूपीएससी के प्रश्नों को करते वक्त हमें किस तरह की समझ का इस्तेमाल करना है। और मैंने कहा पहले दिन जब मैं आज थोड़ी देर पहले इंट्रोड्यूस कर रहा था तो मैंने आपसे ये कहा कि दरअसल सीसैट क्या है, वही जो कहता था ना, हम कुछ भी करेंगे पर खिड़की नहीं खोलेंगे। तो हमें खिड़की खोलना है और ये सीखना है कि हम क्या सोचेंगे, कैसे सोचेंगे और कब सोचेंगे। इस प्रश्न को देखिए, जब तीन मित्र एबीसी मिले तो पाया गया उनमें से प्रत्येक एक भिन्न रंग की ऊपरी पोशाक पहन रखी है। यादृच्छिक क्रम में वो पोशाकें जैकेट, स्वेटर और टाई हैं और रंग नीला, सफेद और काला है। उनके कुल नाम यादृच्छिक क्रम में रिवेरो, कुमार और सिंह हैं। और आगे यह लिखा है, क्या लिखा है?
ना तो बी ने ना ही सी ने, न तो बी ने और ना ही रिबेरो ने सफेद स्वेटर पहन रखा है। सी ने टाई पहनी थी, सिंह की पोशाक सफेद नहीं थी, कुमार जैकेट नहीं पहनता, रिबेरो को काला रंग पहनना पसंद नहीं है। हर एक मित्र ने केवल एक ही रंग की ऊपरी पोशाक पहनी थी। आगे टॉपिक्स में जब हम पढ़ेंगे, क्लासेस में पढ़ेंगे, तो इस पर बहुत विस्तार से हम आपको सिखाएंगे। कई ऐसे प्रश्न करवा देंगे कि जब भी कभी ऐसा प्रश्न आएगा तो आपकी पेन रुकेगी नहीं। इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि इसका आंसर एग्जाम में आप कर लेंगे, इंपॉर्टेंट ये है कि कितनी जल्दी कर लेंगे, क्योंकि जो समय बचेगा उसका हम यूटिलाइजेशन करेंगे। तो हम आपको ये सिखाने जा रहे हैं, जैसे उसने कहा तीन मित्र हैं तो हमने ए बी सी ए से लिख दिया, ठीक है। और ऐसे प्रश्न जब भी कभी आए तो सबसे पहले आप उस डेटा का इस्तेमाल करें जो एकदम कंफर्म हो। तो सी ने क्या पहनी है? टाई, ठीक है। अब इसके बाद आएंगे अगले खंड पे, जहां कहता है ना तो बी ने, ना तो बी ने, यानी बी ने नहीं, और ना ही रिवेरो ने, ना तो बी ने और ना ही रिवेरो ने सफेद स्वेटर पहना है। अब जाहिर सी बात है ये टाई पहन लिया और ये सफेद स्वेटर पहन नहीं सकता, तो सफेद स्वेटर कौन पहनेगा? ध्यान देना, ना तो बी ने और ना ही रिवेरो ने, यानी बी सफेद स्वेटर पहन नहीं सकता और सी ऑलरेडी टाई पहन चुका है। सी ने टाई पहन लिया, बी स्वेटर पहन नहीं सकता, स्वेटर कौन पहनेगा? ए। और स्वेटर का रंग क्या होगा? सफेद। अब इसकी अगली लाइन में जाइए, ना तो बी ने और ना ही रिवेरो ने, यानी बी कोई और है, रिवेरो कोई और है, यानी रिवेरो ने भी सफेद स्वेटर नहीं पहना, तो बी ने नहीं पहना और इसका नाम क्या हो जाएगा? रिबेरो। सी का नाम हो जाएगा रिबेरो। अब ध्यान से देखना, ये स्वेटर पहना, ये टाई पहना, तो आपको बहुत प्रश्न पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो ये क्या पहनेगा? जैकेट पहनेगा। क्लियर है? आइए देखते हैं आप। सिंह की पोशाक सफेद नहीं थी, यानी जो सिंह है वो सफेद नहीं पहनता, यानी ये सिंह हो नहीं सकता। और ये कौन है? रिबेरो, तो इसका नाम क्या होगा? सिंह। और अगर ये रिबेरो है, ये सिंह है, तो इसका नाम क्या होगा? कुमार। कुमार जैकेट नहीं पहनता हो तो पहले ही पता है जैकेट भी पहनता है। रिबेरो को काला रंग पसंद नहीं है, तो ये है रिबेरो, इसे काला पसंद नहीं है, तो रंग हमारे पास क्या थे? नीला, सफेद और काला। सफेद हो गया, इसे काला पसंद नहीं तो क्या पहनेगा? नीला। और ये क्या पहनेगा? काला।
क्या ना ना, रिवेरो को काला रंग नहीं पसंद है, तो अगर रिवेरो को काला नहीं पसंद है तो रिवेरो क्या पहनेगा? नीला। बस डेटा सेट हो गया। एग्जाम में सेट हो भी जाता है। कई विद्यार्थी कहते हैं नहीं वो मैं सारे कर लिया था। प्रॉब्लम क्या आती है कि जब वो सारे कर लिए होते हैं तब तक सवा घंटा डेढ़ घंटा बीत चुका होता है और सारे में केवल वो पंद्रह से अट्ठारह प्रश्न कर पाए होते हैं और क्वालिफाई हमें करना है ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस प्रश्न सही करने हैं। सत्ताईस प्रश्न यूपीएससी में, सेकेंड मीटिंग एग्जाम में, गर्मी के समय में, दिमाग ऑलरेडी तनाव में होता है, उस दो घंटे में सत्ताईस प्रश्न को करना अपने आप में कठिन टास्क होता है। तो इंपॉर्टेंट ये है कि अगर हमें ये आता है कि हम क्या सोचें, कब सोचें और कैसे सोचें, तो ऐसे प्रश्नों को हम बड़े आराम से हैंडल कर सकते हैं और आंसर भी हमारा आराम से आ भी जाएगा। तो दोस्तों, सीसैट की क्लासेस खान ग्लोबल स्टडीज के Kgs Ias पे जल्दी ही ऑफलाइन बैच शुरू होने वाले हैं, संभवतः दस अक्टूबर से मुखर्जी नगर में और उसके कुछ समय पश्चात करोल बाग में क्लासेस शुरू होंगी और हम लोग कक्षाओं में मिलेंगे और हकीकत में सीखेंगे कि सीसैट को हम कितनी आसानी से कर सकते हैं और कितना बेहतर कर सकते हैं। जिन्हें सीसैट कठिन लगता है उनके लिए भी आसान होगा और जिन्हें आसान लगता है उनके स्तर को और बढ़ाएगा कि वो किसी भी स्थिति में फेल होने की स्थिति में ना हो। तो मिलते हैं ऑफलाइन की क्लासेस में जल्दी ही। नमस्कार।